देश इस बात का साक्षी है कि प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी जी ने 2014 से सरकार का काम का समाला है। तब से लेकर आज तक लगातार उनकी सरकार की प्रतिवदता, किसान और क्रसी दोनों के प्रति रही है। परिणाम सरूप आप देखेंगे कि विगत साथ वर्सों में मोधी जी के नितरत्तु में क्रसी को लाब पहुचाने की दृष्टी से अनेक नई योजनाएं आरंब की गई जिनका लाब आज किसानों को मिल रहा है। वर्सों से प्रतिक्षा थी, MSP को लागत पर 50% मुनाफ़ा जोड़ कर घोसित किया जाए। परधान मंद्री जी ने ये निर्ड़े किया, इसका लाब किसानों को मिल रहा है। सिर्फ इतना ही नहीं, परधान मंद्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने सरकारी खरीद को लगबग दो गुना किया। पहले गेऊं और धान दो ही जिनसों की खरीद होती थी। मोदी जी के निर्देश के बावजूद कपास, दलन, तिलन और मौटे अनाज़ की भी खरीद प्रारंब हुई है। देश भर में छोटे किसानों को आए साहता देने के रूप में पी-म किसान सम्मान निधी योजना आरंब की गई। एक लाग बासट हजार करोड रूपया इस योजना के माध्यम से किसानों की जेब में पहुचाने का काम किया। क्रॉप लॉन की तरफ अगर हम ध्यान देंगे तो क्रॉप लॉन को इन साथ वर्सों में दोगुना किया गया है। किसान क्रेडिट कार्ड के कबरेज को भी बढ़ाने के सद प्रियत्न किये गए हैं। क्रसी छेत्र में अदो सरचना की कमी लंबे समझ से थी। इस अदो सरचना को बढ़ाने के लिए एक लाग करोड रुपय का इंफाइस्टिक्चर फंड प्रावधित किया गया। जिस पर काम प्रारम हो गया है अनेक संस्थाओं को इसका लाब मिलने लगा है। फिर नीम पूर्टिंग यूरिया हो चाहे हमारा सौइल हेल कार्ट 22 करोड किसानों को देने का मामला हो। इन सब द्रश्टियों से खेती और किसानी को लाब पहुचाने का प्रेद्र प्रदानमंद्री नरेंदर मोदी जी के नेतरतों में किया गया। प्रदानमंद्री जी चाहते थे कि किसानों के जीवन में जो बंदिसे हैं उनको खोला जाए। इस दिसा में अने करसी अर्शास्रियों ने व्यग्यानिकों ने लंबे समय तक अध्यन किया। और इसके परणाम सरूप प्रदानमंद्री जी करसी सुधार की दरश्टी से तीन कानून लेकर आए जिनको लोकसभा और राजसभा ने पारिद किया। उन कानूनों का लाब निश्यद रूप से किसानों को मिलने वाला था और उन कानूनों के पीछे परदानमंद्री जी की साफ नियत थी कि करसानों के जीवन में करांतिकारी बदलाव आए। लेकि मुझे दुख है कि इन कानूनों का लाब हम तेज के कुछ किसानों को समझाने में सफल नहीं हो पाए। मैं इस अफसर पर उन लोगों को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ जिन्होंने हमारे साथ मिलकर करसियर सास्यों ने वेग्यानिकों ने किसान संगठनों ने इन लाबों को समझाने की कोसिस की। मैं निश्यत रूप से उनका बहुत आवारी हूँ। परधान मंद्री जी ने लगातार इस बात की कोसिस की थी कि इन सुधारों के बाद देश के क्रसी छेतर में बदलाव आए। लेकिन कुछ ऐसी परिस्थितियां बनी जिसके करण कुछ खिसानों को इन कानूनों में आपत्ती दिखाई देती थी। यदे तर्ब के साथ हम लोगों ने चर्चा का रास्ता अपनाया उनको समझाने की कोसिस की लेकिन फिर भी हम सफल नहीं हुए। इसलिए प्रधान मंत्री जी ने आज गुरु नानक देव जी के प्रकास पर्व के अवसर पर इन तीनों कानूनों को रद करने रिपिल करने का जो निर्ड़े किया है वह निश्यत रूप से स्वागत योग है। प्रधान मंत्री जी यहीं नहीं रुके साथ ही साथ प्रधान मंत्री जी ने आज यह भी कहा है कि जीरो बजट खेती हो, MSP हो और क्राउप डाइवर्सिफिकेशन का विसे हो इन सब पर एक समीती बनाई जाएगी। इस समीती में केंदर सरकार, राज्य सरकार, किसान, वैग्यानिक, अर्शास्री यह सब उस समीती में रहेंगे। यह समीती MSP को प्रभावी और पारदर्सी बनाने की दिसा में और बाके विश्यों को समेट कर अपनी रिपोर्ट देगी। वैर रिपोर्ड आने वाले कल में किसानी के शेतर में लाप्रद होगी। ऐसा मुझे विश्वास लगता है। और इस द्रश्टी से आज प्रधान मंतरी जी ने जो निर्ड़े किया है यह उनके वड़पन और किसानों की भावनाव के प्रति सब्वेदत सीलता का परिशायक है। मैं इस एतियासिक निर्ड़े के लिए प्रधान मंतरी जी का हिर्दे से धन्यवाद करता हूँ, आभार प्रिगट करता हूँ।